फाइनल मुझे अपना YouTube हैंडल मिल चुका है अगर मैं चाहूं तो इसमें बदलाओ कर सकता हूँ वो बदलाओ मुझे किस तरह से करना है इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आने वाले समय में आपको भी एक YouTube हैंडल मिल जाएगा अब आपको अपने हिसाब से YouTube handle को customize कैसे करना है इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इसके लिए मैं आपको अपने computer की screen पर लेकर चलता हूँ वहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा कि YouTube handle को आप किस तरह से update कर सकते हैं, change कर सकते हैं अगर आपके मन में YouTube handle को लेकर कोई doubt है, इस वाले उपर जो आई का बटन आपको नजर आ रहा है, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं तो सबसे पहले आपको चले जाना है अपने YouTube studio app में, यहाँ पर आप देखेंगे, customize का option मिलेगा आपको यहाँ पर, customize key button पर क्लिक करना है, और यहाँ पर आपको basic information में क्लिक कर देना है इस वाले चैनल पर जब हमारे कम subscriber है, तो यहाँ पर हमें कोई भी YouTube handle नहीं मिला है, लेकिन दूस्तों मेरे दूसरे वाले चैनल पर YouTube handle हमें मिल चुका है, तो उसको हम देख लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह मेरा दूसरा channel है, जो की verified channel है, और यहाँ पर हमें मिल चुका है YouTube handle तो यह YouTube handle मैं कैसे change करूँगा, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो यहाँ पर अगर आपको यह handle पसंद नहीं आता, तो यहाँ से आप इसको edit कर सकते हैं, आपका मन पसंद नाम यहाँ पर लिख सकते हैं, अगर वो नाम उपलब्ध होगा YouTube handle पर, तो आपको मिल जाएगा जैसे मैं change करके देखता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर कुछ इसको मिटा के और कुछ लिखा, तो जैसे मैंने यहाँ पर take mind लिखा, तो यह इसकी possibility नहीं है कि यह हमें मिल जाएगा, और यहाँ पर suggest कर रहा है हमें दूसरे, दूसरा नाम लिखने के लिए कि यह वाला आपक यह YouTube कह रहा है कि यह वाला आपको मिल सकता है, यह वाला आपको नहीं मिलेगा, चलो वापिस हम इसको कर देते हैं, I think यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल पर पहले बार तो सब्सक्राइब करके बेल वा प्रेप पार तो सब्सक्राइब